कि अपनी इस नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अगर आप मेरी इस वीडियो को कहीं से भी देख रहे हैं तो मेंक शूर आप सब्सक्राइब का बिटन ज़रूर दबाएं तो अपने आज की इस वीडियो के बारे में मैं बात करूंगी आपके स्किन इंफेक्शन मोलस्कम के बारे में मोलस्कम कंटेजियोसम एक वाइरल डिजीज है वाइरल स्किन इंफेक्शन है जिसके बारे में मैं आज आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगी तो दोस्तों क क्या होता है मलस्कं मुलसकं में ओने वाला है जिसमें आपको छोटे छोटे बंस चोटे चोटे डाने आपकी इन पर अपियर हो जाते हैं आपकी घुसने के चार दिन बाद या कभी-कभी महीना भी ले लेता है यह वायरस ्फिक बास तो दोस्टो क्या होता है छोटे-चोटे दाने जो आपियर हो जाते हैं वह बाद में बॉयल्स बन जाते हैं और कए बार जो डॉक्टर होते हैं हमें ओरिटमेट वगैरा ऐसा कुछ दॉच हैडवाइस कर देते हैं जिसकी वज़े से वह ब styl भी हो जाते हैं दोस्तों मैं आज ये वीडियो उन्हीं के लिए बना रही हूं जो एलोपेथिक ट्रीटमेंट लेकर ठक चुके हैं मॉलस्कम के लिए उन पेशेंट्स के लिए मेरी ये स्पैशल वीडियो है एक बार आप होमेथिक ट्रीटमेंट जरूर यूज करें मॉलस्कम का होमेथिक में बहुत अच्छा pagерж है जो कि आपको कोई पेन भी देता ना ही हम अपने इस त्रीक्मेंट में ऐसा कोई आइलोपेथिक मेंट आपको प्रिस्क्राइब करते हैं जो अपकी सकिन को बाशन करतें क्या होता है वह इस चीज को बाशन कर देत Pablo आपके जो चोटे चोटे दाने होते हैं मस्टे टायब के उसे बान कर देते हैं और जिसकी वजय से आपकी कंडिशन बहुत सादा पेनफुल हो जाती है यू टो दोस्तों अगर आप भी एसी कीशी बीमारी से सफर कर रहे हो तो आप होमेपाथिक ट्वित्मेंट एक बड़ ज़रूर लेए दोस्तों मेरे पास ऐसे बहुत सारे पेशिंट आये हैं जो मोलस्कम से सफर कर रहे थे और अब भी उन्हें बहुत एफेक्ट भी है मुलस्कम में आपकी श्किन के उपर छोटे छोटे वाइट वाइट कलर के रैशेज और दाने टाइप का अपियर अपियर अपियरन्स हो जाता है जिसमें इचिंग बर्निंग ऐसी समस्यां देखने को मिलती हैं दोस्तों ये फीमेल में थोड़ा कम होता है लेकिन हाँ मेल्स में ये काफी कॉमनली देखने को मिलता है क्या होता है ये ज्यादातर जो प्राइविट पार्ट होते हैं उसे अफेक्ट करता है और आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स ते जूजना पड़ता है अगर आप भी ऐसी मलस्कम जैसी किसी बीमारी से सफर कर रहे हो तो प्लीज अपना होमेपेथिक ट्रीटमेंट करवाएं और एक पर्मेनेंट क्योर मिले ही आपको होमेपेथी में और अगर आप मुझसे गंसर्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे फेस्बुक और तो मेरी वीडियो को शेयर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्षिन में जाके अपनी और बीमारीयों के बारे में मुझे बताएं ताकि आने वाली अतनी वीडियो में मैं उनके उपर आपको जानकारी दे सकाने थैंक यू